नमस्कार किसान भाइयों, मैं आपका दोस्त नरेंद्र पोरवाल आपके अपने YouTube channel Desh ki Saan Hamare Kisan में आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं जो हम खरीफ फसल में जो pyaj ki nursery तैयार करते हैं या फिर रबी फसल में भी प्याज की नर्सरी तैयार करते हैं, तो उसमें एक किसानों के सामने बहुत बड़ी समस्या आती है पोध गलन, जड़ गलन या आद्र गलन की, जिसमें कि पौधा जो फंगस के कारण जो होता है ऊपर का सिरा सूखते सूखते पूरा पौधा ही हमारा सूख जाता है दोस्तों। और एक पौधा सूखते सूखते फिर पौधे सूखने के बाद में वहाँ पर घेरे बनने लग जाते हैं दोस्तों। एक पौधा, दो पौधा, ऐसे पौधे से पौधे में बीमारियाँ बहुत ज़्यादा फैलने लग जाती है यदि हम उपचार नहीं करते हैं तो। तो आज हम उसकी उपचार की जानकारी देंगे कि यदि आपकी नर्सरी में भी पौध गलन की समस्या आ रही है या हम आम भाषा में बात करें तो जो हम रोप तैयार कर रहे हैं वो कटने की समस्या आ रही है, तो उसका क्या निराकरण है या उसका क्या उपचार है, उसकी आगे वीडियो में बात करेंगे दोस्तों। वीडियो शुरू करें उससे पहले दोस्तों, यदि आपने हमारा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर ले, जिससे कि आप तक खेती से संबंधित सारी जानकारियाँ जो भी फसलों के बारे में हम देते हैं आप तक जल्दी से जल्दी पहुंच जाएगी दोस्तों। तो आप चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबा दें और वीडियो अच्छा लगे तो लाइक जरूर करें दोस्तों, और ज़्यादा से ज़्यादा किसान भाइयों तक जानकारी पहुँचाने के लिए शेयर जरूर करें दोस्तों, और वीडियो में अंत तक बने रहे जिससे कि आप तक जानकारी पूरी पहुँच सके दोस्तों। दोस्तों, वैसे तो हमने एक वीडियो नर्सरी कैसे डालनी है, कब डालनी है, किस विधि से डालनी है, बीज का चयन किस प्रकार से करना है, उसकी सारी संपूर्ण जानकारी के वीडियो अभी तक के चैनल पर अपलोड कर दिए हैं दोस्तों। और एक वीडियो में खरपतवार नाशक या खरपतवार को नियंत्रण करने की विधियाँ, प्याज की फसल या प्याज की नर्सरी में खरपतवार को नियंत्रण करने की विधियों का वीडियो भी डाल दिया है। वो भी आपने अभी तक वीडियो वो नहीं देखे हैं तो आप देखकर जानकारी का अनुसरण करके उसको अपना सकते हो दोस्तों। तो आइए शुरू करते हैं दोस्तों। दोस्तों, वीडियो में बताए गए टेक्निकल या कंपनी से हमारा कोई लेना देना नहीं है। आप अपनी फसल में बीमारी के अनुसार इन टेक्निकलों को अपना सकते हो दोस्तों। इन कंपनियों के जो प्रोडक्ट हैं हमने यूज़ कर रखे हैं, इसलिए ये प्रोडक्ट हम आपको बता रहे हैं दोस्तों। आप, आप इनसे मिलते जुलते टेक्निकल कोई से भी आप ले सकते हो या ये मिलते हो तो ये भी ले सकते हो दोस्तों। और इनकी मात्रा भी आप आपकी पौध में जैसी बीमारी है उसके अनुसार रख सकते हो दोस्तों। जो बताई गई मात्रा है वह जब रोग लगता है उसके हिसाब से बताई गई है। आपके इसमें अगर रोग नहीं है या कम है तो आप उसकी मात्रा भी थोड़ी कम ज़्यादा कर सकते हो दोस्तों। दोस्तों, पौध गलन की समस्या के उपाय के बारे में अगर बात करें तो सबसे पहला नाम आता है यूपीएल कंपनी के साप का, जिसमें टेक्निकल होता है कार्बेंडाजिम 12% प्लस मेनकोजेब तिरसठ प्रतिशत डब्ल्यू पी फॉर्म में होता है दोस्तों। इसकी कीमत की बात करें अगर दोस्तों तो इसका सबसे छोटा पैक 100 ग्राम का सत्तर रुपये के आसपास आपको पड़ता है दोस्तों। अगर अब इसके डोज की बात करें तो आपके इसमें जैसी बीमारी है उसके हिसाब से आप ले सकते हो, पर आपकी अगर शुरुआत अवस्था में आप 4 ग्राम प्रति लीटर पानी में मिलाकर स्प्रे कर सकते हो दोस्तों।
दोस्तों, नर्सरी की शुरुआती अवस्था में यह सबसे अच्छा और नियंत्रक फंगिसाइड है दोस्तों, और यह सबसे सस्ता भी पड़ता है दोस्तों, तो आप इसका उपयोग कर सकते हो। अब अगर दूसरे नंबर पर बात करें तो आपकी पौध गलन की समस्या थोड़ी ज़्यादा है तो आप ये टेक्निकल अपना सकते हो, जो कि है सिजेंटा कंपनी का रेडोमिल गोल्ड के नाम से, जिसमें कि टेक्निकल है मेटालेक्सियल चार प्रतिशत प्लस मेनकोजेब चौंसठ प्रतिशत डब्ल्यू पी फॉर्म में होता है दोस्तों। इसकी कीमत की बात करें तो इसका 100 ग्राम का पैक एक सौ साठ रुपये के लगभग आता है दोस्तों। और अगर आप डोज की बात करें तो आपको प्रति लीटर पानी में दो ग्राम रेडोमिल गोल्ड का इस्तेमाल करना है दोस्तों। इसकी अगर विशेषता की बात करें तो इसका पौध गलन पर अगर ज़्यादा समस्या है आपको तो इसका काफ़ी असरदार रिजल्ट रहता है दोस्तों, और इसका परिणाम भी बहुत ही जल्दी आपको प्राप्त हो जाता है। आपके जो नर्सरी है उसमें पीलापन बहुत ही जल्दी ख़त्म हो जाता है और जो पौध गलन की समस्या है वो काफ़ी जल्दी ख़त्म हो जाती है दोस्तों। तो दोस्तों, यदि आपकी pyaj ki nursery में भी पौध गलन की समस्या या फंगस की समस्या आ रही है तो आप इन टेक्निकलों का उपयोग करके आप अपनी पौध गलन की समस्या से छुटकारा पा सकते हो तथा अपनी जो नर्सरी है उसको जल्दी ग्रो करवा सकते हो दोस्तों। आगे नर्सरी को जल्दी से जल्दी कैसे बड़ा करें, उसमें कौन सा टॉनिक अच्छा रहेगा, उसके बारे में भी वीडियो लेकर आने वाले हैं, इसलिए आप सारे वीडियो जल्दी से जल्दी प्राप्त करने के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर ले दोस्तों। वीडियो को अंत तक देखने के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।